Hello students, open your text book chapter 14 polythene का रैपर पेज नंबर 86 POLYTHINE का रैपर जो है एक स्टोरी है, संवाद है दो पेपर्स के बीच में। इस संवाद में पात्र परिचय में एक बॉय है जिसका नेम है दीपू दीपू की माँ और उसके बाद एक POLYTHINE का रैपर है, कागज़ का रैपर है और एक कार्ड है। दीपू के घर में एक स्टोर रूम था जिसमें जब सामान रखता हो रखना होता तो थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर अंदर रख दिया जाता था। एक दिन दीपू को किसी ने एक गिफ्ट दिया। अपना गिफ्ट खोलकर उसने गिफ्ट रैपर उस स्टोर में यह सोच के रख दिया कि यह सुंदर है, कभी कहीं काम आ जाएगा। वह POLYTHINE का रैपर सचमुच बहुत ही सुंदर था। स्टोर में रखी सभी चीज़ें उस रैपर की खूबसूरती की तारीफ़ करती थी। POLYTHINE के उस रैपर को धीरे धीरे अपनी खूबसूरती पर घमंड हो गया। जैसा कि बच्चों आप जानते हो कि कोई भी POLYTHINE का जो रैपर होता है, जैसे हमें कोई भी गिफ्ट मिलता है तो गिफ्ट के ऊपर जो गिफ्ट रैप होता है वो बहुत ही प्यारा होता है। वो POLYTHINE का बना होता है इसलिए वो बहुत ही प्यारा लगता है। तो यहाँ पे भी दीपू को एक गिफ्ट मिलता है, वो अपना गिफ्ट खोलते हैं और गिफ्ट रैपर को स्टोर रूम में रख देता है क्योंकि वो बहुत सुंदर होता है। दीपू ऐसा सोचता है कि कभी ये काम आ जाएगा और वो सचमुच में था भी बहुत सुंदर। उसकी सुंदरता को देखकर स्टोर में जितनी भी चीज़ें रखी हुई थी ना, सबको उस रैपर की खूबसूरती की तारीफ़ करती थी सब चीज़ें। तो POLYTHINE के उस रैपर को धीरे धीरे क्या हुआ, अपनी खूबसूरती पर घमंड हो गया, यानी कि उसको एटीट्यूड हो गया। तो कुछ दिनों के बाद दीपू ने दोबारा स्टोर का दरवाज़ा खोला और कागज़ का एक गिफ्ट रैपर अंदर डाल दिया। कागज़ के रैपर का कुछ भाग POLYTHINE के रैपर के ऊपर आ गिरा। इस पर POLYTHINE का रैपर बोला, ओ बदसूरत कागज़ के रैपर, कहाँ से मेरे ऊपर आ गिरा, कहीं जाकर और बैठ। यानी कि बदसूरत यानी कि उसकी शक्ल अच्छी नहीं लग रही होगी उसको। तो उसने बोला, ओ बदसूरत कागज़ के रैपर कहाँ से मेरे ऊपर आके गिर गया, कहीं और जाके बैठ। तो कागज़ का जो रैपर था वो एकदम सहमा हुआ, डरा हुआ, सहमति हुए बोला, मैं कोई जानबूझकर तो तुम्हारे ऊपर गिरा नहीं, वैसे भी मैं कौन सा बहुत भारी हूँ जो तुम मेरे भार से दब जाओगे। फिर POLYTHINE का रैपर बोलते हैं, मेरी खूबसूरती तुम्हारी वजह से ढक गई है, दूर रहो मुझसे। ये कहकर POLYTHINE का रैपर खिसक कर वहाँ रखी टूटी सी कुर्सी पे जा बैठा। तो कागज़ का रैपर POLYTHINE के रैपर के इस व्यवहार से दुखी हो गया। उसको बड़ा दुख हुआ कि कैसे मुझे हर्ट कर रहा है। तो फिर एक दिन क्या हुआ, एक दिन कागज़ का रैपर बोला, तुम मुझे मुझ तुम मुझे इतना इतना क्यों सताते हो? कागज़ का रैपर POLYTHINE के रैपर से बोला, तुम मुझे इतना क्यों सताते हो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तो POLYTHINE का रैपर मुंह बनाते हुए बोला, मुझे देखो, कहाँ मैं इतना खूबसूरत और कहाँ तुम इतने बदसूरत।
कागज़ का रैपर बोला, बदसूरत ही सही, पर रहना तो हम दोनों को अब यहीं पे है ना, इसलिए क्यों ना प्यार से रहें। मैं, तुम और यहाँ रखी सभी चीज़ें अब यहीं तो रहेंगे ना। तो फिर POLYTHINE का रैपर जो है ना वो ज़ोर ज़ोर से हंसता है, ज़ोर ज़ोर से हंसा, फिर मुंह बनाते हुए कहने लगा, तुम्हारा तो पता नहीं, मैं तो यहीं रहूँगा। और फिर घमंड करते हुए बोला, बरसात तो आने दो, नमी से गल जाओगे, क्योंकि तुम तो कागज़ के हो और फिर गल कर किसी कचरे के ढेर में पहुंच जाओगे, पर मैं, मैं तो सालों साल यहीं रहूँगा। मैं तुम्हारी तरह गल कर ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं हूँ, क्योंकि मैं तो POLYTHINE हूँ ना। तो कागज़ का रैपर समझ गया कि इससे बहस करना बेकार है। वह चुपचाप एक कोने में पड़ा रहा और कुछ दिनों के बाद स्टोर में दीपू के साथ उसकी मम्मी आई और बोली, दीपू तुम स्टोर रूम से अपना बेकार सामान बाहर निकालो, तभी स्टोर रूम साफ होगा। दीपू ने अपनी बेकार चीज़ों के साथ कागज़ का वह रैपर भी फेंकने के लिए एक कोने में रख दिया और फिर दीपू बाहर चला गया। तो अब POLYTHINE का जो रैपर है वो मुस्कुराते हुए बोला, मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम किसी दिन कूड़े के ढेर में जाओगे, मुझे देखो, दीपू ने अभी तक मुझे संभाल के रखा है। तो कागज़ का जो रैपर था उसकी बातें सुनकर कुछ भी नहीं बोला, केवल हल्का सा मुस्कुरा दिया। थोड़ी देर में कबाड़ी वाला आया और उन बेकार सी चीज़ों के ढेर को उठाकर ले गया। तो कागज़ के रैपर को कबाड़ी ने फिर से बनने के लिए बेच दिया। वहाँ कागज़ को फिर से तैयार कर एक नया रूप दिया गया। अब वह बहुत ही खूबसूरत रूप में बन के आया, जिस पे छोटे-छोटे फूल भी बने थे। आपको पता है जो कागज़ होता है वो फिर से रिसाइकल हो जाता है। कागज़ को हम फिर से तैयार कर सकते हैं और तैयार करके उसको एक नया रूप दे सकते हैं। यहाँ पे भी जो कागज़ है उसको फिर से तैयार किया गया और वो अब वो बहुत खूबसूरत रूप में आया, जिस पे छोटे-छोटे फूल बने हुए थे। तो बाज़ार में आने पर उस कागज़ को एक बच्चा खरीद कर ले गया। बच्चे ने उस कागज़ से एक खूबसूरत कार्ड बनाया, यानी कि बहुत ही प्यारा कार्ड बनाया। तो एक दिन दीपू के स्कूल में कागज़ के बने कार्डों की प्रदर्शनी लगी। प्रदर्शनी लगी यानी कि एग्जीबिशन लगी। तो दीपू ने सभी कार्डों को देखते देखते उसी कार्ड के पास पहुंच गया। दीपू सभी कार्डों को देख रहा था और सभी कार्डों को देखते देखते उसी कार्ड के पास पहुंचा जो उसके फेंके हुए कागज़ के रैपर से बना था। और कार्ड खूबसूरत होने के कारण दीपू ने उसे खरीद लिया, फिर उसे अपने कमरे में सजा दिया।
और कुछ दिनों के बाद दीपू के घर पुताई का काम हो रहा था। कुछ दिनों के बाद दीपू के घर में पुताई होनी थी। तो मम्मी ने स्टोर रूम खाली करने के लिए चीज़ें बाहर निकाली। उन चीज़ों में POLYTHIN का रैपर भी था, जो धूल से भरा हुआ था और वह रखे रखे फट भी गया था। सफ़ाई वाले ने कमरा साफ़ करते हुए उस POLYTHIN के रैपर को कूड़े में डाल दिया। अब जो POLYTHIN का रैपर था, उस कमरे में था जहाँ पे कार्ड रखा हुआ था कागज़ का। तो कागज़ के कार्ड ने मुस्कुराते हुए उस गंदे और फटे हुए POLYTHIN के रैपर से पूछा, अरे भाई, और भाई, कहो कैसे हो? तो POLYTHIN का रैपर बोला, अच्छी जगह पहुँच गए हो ना, इसलिए तुम इतना इतरा रहे हो। तो कागज़ का रैपर बोला, नहीं भाई, मैं क्यों इतराऊँगा, तुम्हारी हालत देखकर तो मैं दुखी हो रहा हूँ। तभी दीपू की माँ आई और कूड़े में से POLYTHIN के रैपर को उठाकर दीपू से बोली, दीपू, इस POLYTHIN को POLYTHIN को ऐसे इधर उधर मत फेंको, क्योंकि ये बायोडिग्रेडेबल नहीं होता है, यानी इसके जो जैविक तत्व हैं वो कभी भी नष्ट नहीं होते हैं। अगर जानवरों ने POLYTHIN को घास पत्तियों के साथ खा लिया तो ये उनके लिए जानलेवा हो सकता है और यह नदी नाले में चला गया तो वहाँ के पानी को दूषित कर देगा। इसलिए तो कहते हैं कि POLYTHIN बैग का नहीं बल्कि कागज़, जूट या कपड़े के थैले का इस्तेमाल करना चाहिए। POLYTHIN वातावरण को प्रदूषित करता है, इसलिए POLYTHIN बंद करने के अभियान के पोस्टर जगह-जगह पर लगाए गए हैं। फिर दीपू को समझ में आ जाता है और वो मम्मी से क्या बोलते हैं कि आज से मैं भी POLYTHIN का इस्तेमाल नहीं करूँगा, दीपू ने समझदार बनते हुए कहा। सो बच्चों, इस स्टोरी से हमें ये पता चलता है कि POLYTHIN जो होता है वो जानवरों के लिए भी नुकसानदायक होता है। अगर वो पानी में चला जाता है तो हमारा पानी भी दूषित कर देता है। तो इस स्टोरी से हमें ये सीख मिलती है कि POLYTHIN हमारे वातावरण को प्रदूषित करता है, वातावरण यानी इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट को गंदा करता है। इसलिए POLYTHIN की जगह कागज़ या जूट के बैग का ही प्रयोग करना चाहिए।